param shanti.
param shanti सभी को।
तो अब हमने पहले पार्ट में बात की कि आ, sarika ji ने अपनी पढ़ाई के साथ जितना भी उनको उस वक्त परमात्मा का रियलाइजेशन था, उनसे जो उनके, क्योंकि वो कहती हैं अपने इसमें कि आ, मैं हमेशा से उनसे बात करती थी और उनके ही गाइडेंस के अनुरूप मैं चलती थी, ऐसा उनका मानना था। अब आध्यात्म में कैसे उनकी एंट्री हुई और किस तरीके से बदलाव आया, क्योंकि पहले सोच थी एक साइंस वाली, अब शुरुआत हुई आध्यात्म की। तो आपने कौन सी ऐसी किताबें, आपने लास्ट टाइम थोड़ी बताई किताबों के बारे में, लेकिन मेजर परिवर्तन कब और कैसे शुरुआत हुआ आपके जीवन में?
देखिए, जैसे मैंने कहा कि जो किताबें मिली उनसे एक बेसिक आत्मा का जो कंसेप्ट है या जो हमारी जर्नी है, जब हम मॉडर्न साइंस की बात करते हैं तो हम अलग एस्पेक्ट में सोचते हैं कि जैसे हमारी मेमोरी कैसे बनती है, न्यूरोट्रांसमिशन होता है, न्यूरोपेप्टाइड्स होते हैं, वो एक अलग माइंडसेट होता है।
हम्म। राइट। हम्म।
तो जब मुझे 2011 से वो किताबें मिलनी शुरू हुई तो मुझे सोल की जर्नी, सोल का डीएनए, you No, ये सब कंसेप्ट, ये सब टर्मिनोलॉजीज मुझे उस किताबों से मिली।
हम्म। hmm. हम्म।
आत्मा की अनंत यात्रा, कि आत्मा मरने के बाद जा रही है, अंतमति सुगति, ये सब जो कंसेप्ट थे, इसको फिर मैंने धीरे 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 साइंस से रिलेट करना शुरू किया। तो यहाँ से एक थोड़ा सा बेस मेरा बनना शुरू हो गया।
राइट। हम्म।
समर्पण जीवन की ईश्वर में ही रहा, तो उससे मुझे कर्मों का सिद्धांत पता लगा कि हम जीवन में जीते जीते हम जी तो रहे हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे कर्म होते हैं कि हम उनके प्रति जागरूक नहीं होते, है ना।
हम्म।
तो हमें कौन कौन से छोटे छोटे कर्मों के प्रति जागरूक होना चाहिए, ये मुझे पता लगा।
हम्म।
पांच तत्वों के शरीर का ज्ञान, कि हमारा जो शरीर है वो पांच तत्वों से मिलकर बना है।
ओके।
अब मेरा जो मॉडर्न साइंस का माइंड था वो एक अलग माइंड था, है ना। वहाँ हम सेल से शुरुआत करते हैं, cell is a basic foundation. लेकिन यहाँ पर क्या था कि आत्मा, आत्मा आपके शरीर को चला रही है, तो ये बिल्कुल ही एक अलग कंसेप्ट था। तो ये भी मुझे मतलब वहाँ से कंसेप्ट पता लगना शुरू हुआ, सोल जर्नी के बारे में पता चलना शुरू हुआ, सोल डीएनए क्या होता है वो पता लगा, पांच तत्वों से मिलकर आप बने हैं आपका शरीर वो पता लगा, उनकी कंपोजिशन के बारे में पता चला। तो उसमें जैसे बहुत से एग्जाम्पल्स है कि जैसे वो थे आ, कौन थे ना गाते थे वो जिन्होंने आ, नहीं हाँ तानसेन, कि उन्होंने जो था वर्षा कर दी थी।
मल्हार लाग और वो सब थे तानसेन।
तो मतलब वहाँ पे वो कंसेप्ट थे कि कैसे उन्होंने जो था कि उस समय में तत्वों को बैलेंस किया।
तो आप एज ए साइंटिस्ट क्या सोचते थे जब आप ये सुनते थे, ये कैसे पॉसिबल है?
हाँ, तब मैं ये सोचती थी कि ये एक तरफ की सत्य तो यही है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब हम स्पिरिचुअल पिक्चरें या पहले कोई एक फाउंडेशन देखते थे तो भगवान जो भी चीज़ें करा करते थे वो आ, मतलब समझ में तो आता था, और इधर साइंस की फाउंडेशन भी क्योंकि स्ट्रांग हो चुकी थी, है ना, साइंस के कंसेप्ट भी अब बड़े हो चुके थे, चीज़ों को ढंग से समझते थे।
हम्म।
तो जब स्पिरिचुअल साइंस की जीवन में एंट्री हुई, इन सब चीज़ों का ज्ञान मिला, तो और गहराई को जानने की इच्छा हुई। तो अब ये कहते हैं तब ज्ञान की शुरुआत हुई कि तब ये कैसे हो रहा है, है ना, कि सब चीज़ें कैसे हो जाती थी, ऋषि मुनि हैं वो कैसे कर देते थे, कोई भी तपस्या कर रहे हैं तो उनकी आयु कैसे बढ़ जाती थी।
हम्म।
तो इस तरह के अनेक अनेक प्रश्न जो थे उस समय में मन में आने शुरू हो गए थे।
तो आप इसको क्या देखते हैं वास्तव में आज की डेट में, आज की डेट में आप क्या देखते हैं कि भाई किसी ने गाना गाया और बारिश हो गई, किसी ने गाना गाया और अग्नि पैदा हो गई, दिया जल गया, उसको आप कैसे देखते हैं?
हम्म हम्म हम्म। इसको मैं सिर्फ हम यही देखते हैं कि इंसान जो है वो भी पांच तत्वों से मिलकर बना है और प्रकृति भी पांच तत्वों से मिलकर बनी है, जिसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट तत्व है जो आज की मॉडर्न साइंस जिसको मिस करती है वो है आकाश तत्व, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
सिर्फ एक आकाश तत्व एक ऐसा सत्य है जो बाकी के चार तत्व बनाता है जो आपको दिखाई देते हैं, है ना।
हम्म।
जबकि आकाश तत्व एक ऐसा है जो इनविजिबल है, जो किसी को दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन वही सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है हर इंडिविजुअल को एक दूसरे से यूनिक करने के लिए।
हम्म।
और जब आप उस साइंस को समझ लेते हैं तो यहाँ पर क्या है कि जैसे बारिश हो गई, कोई भी चीज़ हो गया, ये बेसिकली एनर्जी का एक्यूमुलेशन और उनका मतलब मैनिफेस्टेशन है।
हम्म।
तो जब आपको वो मतलब प्रोसेस पता होता है, है ना, या आपकी उस फ्रिक्वेंसी से आप नेचर की उस फ्रिक्वेंसी को मैच कर सकते हैं, तो बारिश भी हो सकती है, अग्नि भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो एक मैकेनिज्म है। तो आपको पहले ये मतलब इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में पता होना चाहिए।
तो साइंस ने कभी, आप जैसे साइंस पढ़े हुए हैं, साइंस ने कभी ऐसा कोई ऐसा रिसर्च पेपर निकाला कि ये पर्टिकुलर चीज़ आप गाओगे तो दिया जग जाएगा, ये करने से बारिश हो जाएगी, ऐसा कुछ है साइंस में?
देखिए, इस तरफ अभी तो नहीं है, लेकिन हाँ ये है कि क्वांटम साइंस जिस तरफ जा रही है वो क्वांटम साइंस ये ज़रूर कहने लगी है कि लाइक जैसे पहले हम समझते थे कि मैटर जो हमें आज दिखाई दे रहा है उसकी सबसे छोटी यूनिट एटम है, है ना।
हम्म।
और एटम में कहते थे कि उसके अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है। लेकिन जब थोड़ा सा और आगे चले तो ये देखा कि उनके अंदर एटॉमिक मास डिफरेंट है, मतलब उसका मास ए एम यू यूनिट में और चार्ज है वो डिफरेंट है। तो उसके पीछे क्या कारण है कि जब वो सबसे स्मॉल यूनिट है तो क्यों इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है, क्यों प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है और क्यों न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज नहीं है। इसका मतलब उसके नीचे भी कोई एक यूनिट है जो उसको बना रही है, तो वो कौन है? परमाणु, मतलब सब एटॉमिक पार्टिकल्स। तो क्वांटम साइंस अभी तक कहाँ पहुंची कि सब डिफरेंट तरह के सब एटॉमिक पार्टिकल के कॉम्बिनेशन से कोई इलेक्ट्रॉन, कोई प्रोटॉन और कोई न्यूट्रॉन बनता है, ठीक है। फिर ये सवाल आया कि कौन बना रहा है इस प्रकृति के अंदर ये सब एटॉमिक पार्टिकल। जो हम इस आकाश तत्व की बात कर रहे हैं वो बेसिकली एनर्जी फील्ड है, राइट।
हम्म, हम्म।
कौन बना रहा है इसको? तब उन्होंने कहा कि ये बना रहे हैं वाइब्रेशन। तो यहाँ से अध्यात्म की भी शुरुआत होती है कि हम कह रहे हैं संकल्प से सृष्टि बनती है। तो आज हमारा, हम यदि इसको, इसी चीज़ को और इस कंसेप्ट को हम ध्यान से देखें तो हम वो एनर्जी फील्ड अपने चारों ओर क्रिएट कर रहे हैं और उसी एनर्जी फील्ड में रह रहे हैं। मतलब एक तरह से एनर्जी ही हर समय में एक्सचेंज होती जा रही है।
मेरा क्वेश्चन यहाँ पे एक निकल के आ रहा है कि क्या आपने अपनी आँखों से अपने थॉट को, थॉट क्रिएट करके कोई डीएनए बदलते हुए देखा या कुछ ऐसा देखा जो, अ, एक भौतिकवादी को कहेगा अरे ये कैसे हो सकता है, अभी सोचा और ये डीएनए में चेंज हो गया, या जो आप कह रहे हैं, प्रोटॉन न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन के अंदर के जो एटम्स है वो बदलने लगे।
हम्म। देखिए, यदि हम इसको ध्यान से देखें या अब हम ज्ञान को भी जब हम समझते हैं तो हमने ये तो पढ़ा कि वहाँ पर के पांच तत्व बने, लेकिन जब हम गहराई में जाएं तो पहले आकाश तत्व है, उसके बाद वायु, फिर अग्नि, फिर जल और फिर मिट्टी, ठीक है।
वायु, फिर अग्नि, जल, फिर पृथ्वी। हाँ।
तो ये पांच तत्व हमारे शरीर में कहाँ कहाँ पर है, है ना। इन पांच तत्वों में से हम ये बात करें तो आज हमारे पास जो एक्सपेरिमेंटल एविडेंस के रूप में दिखता है वो चेंज दिखता है हमें वाटर के फॉर्म में, है ना। जैसे मसारू इमोटो ने कहा कि लाइक उन्होंने डिफरेंट वाइब्रेशंस दिए तो वाटर का स्ट्रक्चर चेंज हो गया, है ना।
ओके। हम्म। हाँ। हाँ, स्ट्रक्चर चेंज है। जी सर।
तो वो वाटर का स्ट्रक्चर कैसे चेंज हो गया, ये आज बहुत सारे एक्सपेरिमेंटल एविडेंसेस मौजूद हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि लाइक जैसे मदर टेरेसा का वाटर है, you know, तो बहुत ही ब्यूटीफुल क्रिस्टल स्ट्रक्चर है, या if you are taking the water from the some natural source, वो भी एक बहुत परफेक्ट ज्योमेट्री है, है ना।
हम्म।
तो कहने का मतलब है कि वो कैसा हो गया, स्ट्रक्चर ऑर्डर्ड हो गया। लेकिन इसकी जगह आप यदि किसी बीमार व्यक्ति का वाटर ले लें या वो किसी सिकनेस से डिजीज से सफ़र कर रहा था तो वो बिल्कुल टूटा फूटा स्ट्रक्चर, डिस्टॉर्टेड स्ट्रक्चर है। तो इसका मतलब यहाँ से ही आपको आकाश तत्व मिलता है। आकाश तत्व मतलब कि उस पानी के अंदर आकाश, अग्नि और वायु तीनों समाये हुए हैं। आकाश, अग्नि और वायु तीनों उसके अंदर समाये हैं, तब वो जल तत्व बना। जिस दिन हम ये मान लेंगे कि इनके तीनों के कॉम्बिनेशन से जल तत्व है, तब आपको इन सब के आंसर मिल जाएंगे। और क्योंकि यदि हम हम कह रहे हैं कि डीएनए की सीक्वेंस चेंज हो रही है, डीएनए के अंदर हम जो इसको मॉडर्न साइंस में कहते हैं वो कह रहे हैं म्यूटेशंस हो रही हैं, लेकिन म्यूटेशंस क्या, म्यूटेशंस क्योंकि डीएनए के चारों तरफ भी पानी होता है, डीएनए के चारों तरफ 92% वाटर होता है। तो आज हमें, मतलब मुझे ऐसा लगता है आज अपने लाइफ में कि हम अपनी एनर्जी से ही अपना डीएनए बनाते हैं। दूसरा, सेल के अंदर हम सेल सेल सिग्नलिंग नहीं है, it is energy to energy signalling. मतलब एक एनर्जी, जैसे वाटर में एक एनर्जी है, यदि वो एक आप हम कह रहे हैं कि हमने उसको पीस का वाइब्रेशन दिया, वाटर पीसफुल हो गया, एक ज्योमेट्री बन गई।
हम्म। हम्म।
आपने लव का वाइब्रेशन दिया, एक ज्योमेट्री बन गई।
वो रा- वो तो आप, वो तो एक फूल बन गया, एक डिजाइन बन गया।
हम्म।
तो किसी ने ये नक्की किया है कि पीस का वाइब्रेशन से यही फूल बनेगा, या ये क्या चीज़ है?
हाँ, ये क्या है, बॉन्ड्स, क्योंकि वाटर जो होता है उसका केमिकल स्ट्रक्चर होता है एच टू ओ, राइट।
ओके। हम्म।
तो एच टू ओ मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या है, इसको हम कहते हैं इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग।
हम्म।
मतलब एच और ओ के मॉलिक्यूल्स आपस में डिफरेंट ज्योमेट्री के अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते जा रहे हैं, तो एक ज्योमेट्री बन रही है। ज्योमेट्री का मतलब वो स्ट्रक्चर जो फूल बन रहा है जिसे आप कह रहे हैं, वो बेसिकली एक बॉन्डेड स्ट्रक्चर है और एनर्जी बॉन्ड के अंदर ही है।
तो हमें फूल दिखाई दे रहा है, वैसे वो एक अलग स्ट्रक्चर था।
वैसे वो एक एनर्जी रिच मॉलिक्यूल बन गया, मतलब वाटर ने एक एनर्जी रिच स्टेट को अटेन कर लिया। तो जब वो व्यक्ति पीसफुल ही हो गया तो उसने अपने अंदर उस एनर्जी को कहाँ रेस्टोर कर रखा है, इन चारों तत्वों में तो रेस्टोर कर रहा है ना।
अटेन कर।
तो जिसमें से पानी का एक आज हमारे पास एविडेंस है, पानी तक में, क्योंकि वो आकाश आप देख नहीं पा रहे, लेकिन उसको हमें ये समझना है कि उस पानी के अंदर ही आकाश, अग्नि और वायु मिला हुआ है, तब वो पानी का स्ट्रक्चर बना।
हम्म। पानी का ही सिर्फ हम्म।
क्योंकि ज्योमेट्री से नहीं, वो ज्योमेट्री बनी कहाँ से है, वो ज्योमेट्री तो आपके अंदर से, इसलिए हर धरती पे जितने भी लोग मौजूद हैं सबके अंदर पानी का स्ट्रक्चर अलग अलग है।
हम्म। हम्म।
No two individual will have the same structure. ये चीज़ अभी हमें और इसके एक्सपेरिमेंटल एविडेंसेस हमें मतलब जनरेट करने हैं। और
तो आपके हिसाब से विचार दवा नहीं बन सकता? ये फिजिकल चीज़ ही खानी पड़ेगी?
नहीं, फिजिकल चीज़ खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम यदि ज्ञान को धारण कर लें, हमें ये पता चल जाए कि भाई आकाश तत्व ही हमें सब कुछ बना रहा है, तो आप अपने इस आकाश तत्व को इनफाइनाइट कर सकते हो अपने संकल्पों से।
हम्म। हम्म।
न्यूटन का थर्ड लॉ आपको क्या समझाता है कि जो आप देते हो वो आपके पास वापस आता है, है ना।
हम्म। हम्म।
तो आप यदि अपने शुभ संकल्प संपूर्ण सृष्टि को देने शुरू कर दो तो वो संपूर्ण सृष्टि से आएगा तो आप ही के पास।
हम्म।
लेकिन कब?
हम्म।
जब आप उसे बिल्कुल ध्यान से, मतलब क्या है, इन्फॉर्मेशन का आकाश तत्व में आपके पास इन्फॉर्मेशन रजिस्टर कब होगी? जब आप गहन ध्यान से उसको अपने अंदर रजिस्टर करोगे, उस विश्वास के साथ रजिस्टर करोगे, मुख से बोलने से नहीं होगा, है ना।
हम्म।
तो यही चीज़ जब आप करते रहे तभी आपके वो सबकॉन्शियस बन गया।
बिलीव।
सबकॉन्शियस भी क्या था कि वो एक्यूमुलेशन है, जो जन्म जन्मांतर में आप करते रहे वो हर कर्म की रिकॉर्डिंग उसमें सम्मिलित होती चली गई, है ना, वो एक इन्फॉर्मेशन स्टोर होती चली गई।
हम्म।
और जब आप कभी इमेजिन करो कि हम कहते हैं कि भगवान के जो गुण हैं, जैसे हम कहते हैं लव, है ना, प्यार देना, सहनशीलता, गुण, तो ये सारे के सारे एनर्जी रिच स्टेट हैं। तो आज तक कभी किसी ने जो अपने आत्मस्वरूप की जो स्टेट है, जिसके अंदर हम ये कह रहे हैं कि लाइक इंसान को पूरा लव बीइंग ही बन जाए, सबको प्यार देने वाला, सबको शांति देने वाला, सबके लिए सहनशील होने वाला, कैन यू इमेजिन कि what will be the geometry of the water molecule that time?
हम्म। हम्म। हम्म।
तभी वो अवेकनिंग है, क्योंकि अवेकनिंग इन अ सेंस कि हमारे अंदर सब कुछ है। हम जिसे कारण शरीर कह रहे हैं ना स्पिरिचुअल साइंस में, वही हमारा डीएनए है।
पर यहाँ पर वही बात निकल के आती है कि ये फिजिकल स्टेज में पानी का मॉलिक्यूल है, पर हम जब ये पांच तत्वों के शरीर में नहीं थे तब हमारा, जब हम ऊपर के तत्वों में थे तब उसको कैसे आप डिफाइन करेंगे?
हम्म। हम्म। देखिए क्या है कि यदि हम पूरे ज्ञान को बहुत आराम से समझें तो मुझे एक चीज़ समझ में आती है कि हम जैसे होते हैं हमारे एनर्जी वैसे ही उसी फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाती है।
हम्म।
जैसे जब हम दादाजी का ज्ञान सुनते हैं तो हमें, मुझे अब तक जो समझ में आता है कि जो पूरी की पूरी संपूर्ण सृष्टि की चैतन्य शक्ति है वो परम लाइट है, है ना।
हम्म। हम्म।
वो परम लाइट एक मैकेनिज्म के थ्रू पांच तत्वों में आ रही है। जैसे दादाजी बताते हैं कि परम लाइट पहले परम महातत्व बनेंगे, है ना, परम महातत्व महातत्व बनेंगे, महातत्व के बाद परम तत्व बनेंगे, परम तत्व के बाद तीन तत्वों के तीन तत्व भी कैसे हल्के तत्व बनेंगे, फिर उसके बाद वही तत्व जब भारी हो जाएंगे तब पांच हल्के तत्व बनेंगे, फिर पांच भारी तत्व बन जाएंगे, वो भारी होते जाएंगे और आप नीचे के लोगों में जाते जाएंगे।
हम्म। सुप्रीम हल्के। हम्म।
तो ये पूरा का पूरा परम लाइट से लेकर के जो नीचे तक की यात्रा है, ये क्या है, ये पूरा का पूरा एनर्जी ग्रेडियंट है, राइट। और ये जो पूरा का पूरा एनर्जी ग्रेडियंट है, उस पूरे के पूरे एनर्जी ग्रेडियंट में अब क्योंकि हर जगह सर्जन हुआ आत्मा का, है ना, तो हर आत्मा के अंदर वो जो आ, मतलब हम कहते हैं ना कि एक यूनिक आपके अंदर जो एक एनर्जी मॉलिक्यूल है, वो एनर्जी मॉलिक्यूल आपके अंदर किस फॉर्म में, आत्मा के रूप में ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वो किस रूप के अंदर है, इसलिए क्योंकि परम लाइट एक ओरिजिनल स्वरूप है, और जबकि आप यदि पांच बाहरी तत्व देखें तो वो एक अलग स्वरूप है। तो तत्व का मतलब एलिमेंट है। तो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि आज जो हम भौतिक साइंस पढ़ रहे हैं उसमें हम सेल को एक बेसिक फाउंडेशन मानते हैं कि cell is a basic structural and functional unit, और सेल से ही टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम बन के फिर ह्यूमन बना। लेकिन सेल तो कुछ भी नहीं है। सेल में तो आपको जो चीज़ें दिखाई दे रही हैं, आप कोई भी मॉलिक्यूल देख लो, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, जो आज हम मॉडर्न दुनिया के अंदर समझ रहे हैं वो कुछ भी नहीं है। वहाँ तो हम हर मॉलिक्यूल एक पॉलीमर है जिसके अंदर तत्वों से मिलकर ही बना है। डीएनए को हम पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेंज करते हैं, लेकिन आप यदि उसको डिटेल में देखोगे तो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन है ना। तो प्रोटीन को देखोगे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। तो इसी तरह से हर तत्व जो सेल के अंदर प्रेजेंट है, जो आज मॉडर्न साइंस देखती है, वो बेसिकली तत्वों का ही एक अलग अलग कॉम्बिनेशन है जिसने एक अलग अलग स्ट्रक्चर बना लिया और एक सेल बना दिया। लेकिन आज जो साइंस मिस कर रहा है वो ये है कि ये तत्व बन कहाँ से रहा है। ये तत्व भी सब एटॉमिक पार्टिकल से बन रहा है और वो सब एटॉमिक पार्टिकल वाइब्रेशन से बन रहा है। इसलिए आप अपने संकल्पों से ही अपनी दुनिया बना रहे हो।
साइंस ने क्या प्रूफ किया ऐसा?
करेगा आने वाले समय में।
अच्छा, अभी वेट कर रहे हैं,
वेट मतलब कर रहे हैं, क्योंकि क्या है ना कि साइंस को, साइंस क्या है कि जो देख रहा है ना वो उसी के ऊपर फोकस्ड है, है ना।
एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं मतलब। हम्म।
आज हम कहते हैं कि जैसे डीएनए है, थ्री बिलियन जीनोम साइज है, तो हम उस थ्री बिलियन जीनोम साइज में हम ये समझते हैं कि इस थ्री बिलियन बेस पेयर में से थ्री परसेंट ही सिर्फ प्रोटीन बनाता है। तो सारी मॉडर्न साइंस उस थ्री परसेंट पे फोकस कर रही है, वो नाइन्टी सेवन परसेंट को जंक डीएनए मानते हैं।
अच्छा, जब आपने आत्मा के कंसेप्ट को जाना तो आपने साइंस के साथ उसको क्या मैच किया कि भाई ये आत्मा क्या चीज़ हो सकती है?
जी।
अगर आत्मा को साइंस के लेबोरेटरी में डाले तो वो उसका नाम क्या बन सकता है?
देखिए क्या है कि वो एक ऐसी सूक्ष्म इकाई है जो अपने आप में बिल्कुल बैलेंस्ड है। जैसे हम कहते हैं ना कि आत्मा, कि ना हम उसे काट सकते, ना हम उसे डिवाइड कर सकते, ना उसे जला सकते, तो मतलब, और हम यदि आत्मा के स्वरूप को भी देखें तो कोई भी आत्मा वो हम मतलब कोई भी नहीं चाहता कि वो किसी से झगड़ा करे, है ना।
हम्म हम्म हम्म
कोई उससे झगड़ा करता है तो भी उसे पसंद नहीं आता। तो यदि हम देखें हर इंसान दुनिया में प्यार से रहना चाहता है, वो प्यार बांटना ही चाहता है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पा रहा। क्यों नहीं कर पा रहा? क्योंकि उसके मूल के अंदर जो आत्मा है वो अपने आप में एक बैलेंस स्टेट के अंदर है, वो अनबैलेंस्ड हो गई, वो अनबैलेंस्ड हो गया। अनबैलेंस कैसे हो गया कि वो अपने आप में तो ओरिजिनल है, लेकिन उस ओरिजिनल के चारों तरफ जो थी वो अलग-अलग तरह की कवरिंग्स चढ़ गई। तो हम यदि एक आत्मा को या इस पूरी चीज़ को, इस कंसेप्ट को एक आम इंसान को एक बहुत ही नॉर्मल लैंग्वेज में समझाना चाहें तो मुझे लगता है कि एक बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल मैं देना चाहूँगी कि जैसे अलग-अलग तरह की कैपेसिटी के बल्ब होते हैं, है ना।
हम्म
जैसे बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आपने आत्मा को देखा क्या, आत्मा होती है क्या। तो इसको कंसेप्ट को समझने के लिए कि जैसे मान लीजिए हम फेस्टिवल में बहुत छोटे-छोटे लड़ियाँ लाते हैं तो बल्ब होते हैं, बहुत ही छोटे होते हैं।
हम्म
इसमें से आप देखते हो कि थोड़ा और बड़ा बल्ब होता है, है ना। दस वाट का भी बल्ब होता है, चालीस वाट का भी बल्ब होता है, हंड्रेड वाट का भी होता है, टू हंड्रेड वाट का भी होता है, फाइव हंड्रेड वाट का भी होता है। आप जरा एक एग्जाम्पल से कभी सोच के देखो कि आपने ये सारे के सारे बल्ब एक लाइन से लगा दिए, ठीक है, एंड then आप उसके सामने उन सबका आप यदि उनको ऑन कर दोगे तो क्या डिफरेंस आएगा? उनका प्रकाश, जो उनके अंदर से प्रकाश आ रहा है वो प्रकाश अलग अलग होगा। हुँ? अब हम यदि एक छोटे सा कपड़ा, कोई भी सपोज हम एक बहुत मसलिन क्लॉथ सपोज उसके सामने मैं हर कपड़े के आगे लगा दूं तो क्या होगा कि जो सबसे छोटा बल्ब है उसके अंदर से हमें कि ज़्यादा प्रकाश कम हो गया ऐसा दिखाई देगा, और जो सबसे बड़ा बल्ब है उसके अंदर से प्रकाश फिर भी ज़्यादा आ रहा होगा, है ना।
हम्म।
हम इसके आगे कोई और थोड़ा महीन कपड़ा लगा दें तो क्या होगा कि प्रकाश और ज़्यादा कम हो जाएगा।
हम्म।
ऐसे ही मैं यदि और थिक लेयर्स लगा दूं तो क्या होगा कि एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जहाँ पे प्रकाश ख़त्म हो जाएगा, लेकिन फिर भी जो सबसे बड़ा बल्ब होगा उसके अंदर से फिर भी आता रहेगा, उसके प्रकाश को कोई पूरी तरह से विलय नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, या और ज़्यादा करना पड़ेगा।
खत्म हो जाएगा उसमें तो फिर भी आया नहीं कर सकता।
तो यहाँ से ही आपको सारा का सारा जो एनर्जी है उसका फ्लो समझ में आएगा, है ना।
हम्म हम्म हम्म
वो इसलिए हो गया कि इंसान के अंदर यही जो बल्ब है वही उसकी चैतन्य शक्ति आत्मा है। तो हम हर इंसान, हमें ये सोचना चाहिए, साइंस को यदि हम समझना चाहते हैं कि मान लीजिए एक सेवेंटी ईयर्स की में एक इंसान है जो पूरा वर्ल्ड लेवल तक काम कर सकता है और एक इंसान ट्वेंटी ईयर्स में अपनी सीट से नहीं उठ सकता, है ना।
हम्म।
तो हम सबके अंदर यदि हम डीएनए या सेल या टिश्यू और ऑर्गन के लेवल पे बात करें तो वो तो हम सबके अंदर सेम है, लेकिन क्यों ह्यूमन बॉडी पांच तत्व भी सेम है, है ना।
हम्म।
पांच तत्वों का कॉम्बिनेशन में हम सेवेंटी एटी परसेंट वाटर कहते हैं, वो भी सब सेम है, लेकिन फिर भी यहाँ पर ये इतनी वेरिएबिलिटी क्यों आती है, है ना।
हम्म।
तो वो आती है, वहीं पर आंसर मिलता है कि आपकी जो चैतन्य शक्ति आत्मा है वो उसकी कैपेसिटी अलग अलग है, है ना। तो हम जैसे कहते हैं कि कहीं परम लाइट है तो कहीं अलग अलग तत्व हैं।
हम्म।
फिर दादाजी तो हमें ये भी बताते हैं कि भाई जैसे हम ब्रह्मांड को देखें, है ना, गैलेक्सी को देखें, यूनिवर्स को देखें, तो यहाँ पर क्या है कि एक अलग अलग तरह की आ, मतलब शक्ति है वहाँ पर, अलग अलग तरह की शक्ति है कि कहीं परम महातत्वों की दुनिया है, कहीं महातत्वों की दुनिया है, है ना।
हम्म।
और सर्जन भी कहीं ब्रह्मापुरी में हुआ, कहीं विष्णुपुरी में हुआ, कहीं शिवपुरी में हुआ। तो ये भी क्या है कि यहाँ पर भी पावर और उसकी परसेंटेज अलग अलग है। तो हर आत्मा बेसिक और अपने मूल रूप के अंदर जो कि चैतन्य शक्ति है जो आपको दिखाई नहीं दे रही, तो वो प्रकाशित है अपने अंदर, लेकिन आप उस सत्य को इसलिए नहीं देख पा रहे क्योंकि आपके आगे वो कवरिंग्स चढ़ गई, जो कहते हैं ना दादाजी के कर्म बंधन चढ़ गए। तो यहाँ पर ये जो कवरिंग इंसान के अंदर चढ़ गई वो चढ़ गई कर्म बंधन और कर्म भोग के ऊपर। तो यहाँ से मूल साइंस की फाउंडेशन शुरू होती है कि कर्म बंधन और कर्म भोग क्या, कि जो आपने किया उसका अपोजिट फल आपके अंदर एनर्जी के रूप में रजिस्टर होना ही होना है।
तो अभी चलिए इसके लिए तो मैं आपकी अलग वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये जो हमारा वीडियो बन रहा है ये आपकी जो यात्रा के स्पिरिचुअल यात्रा के ऊपर है।
जी। हाँ जी।
तो अब जब आपको जीवन में ये सब समझ में आने लगा तो आपका जीवन बदलने लगा।
हाँ। हाँ जी।
तो फिर जब इसको जानने के बाद आपको ये समझ आया कि अब मुझे बड़े लेवल पे, जैसे पहले आप सोचते थे कि मैं डॉक्टर की जगह साइंटिस्ट बनूं, तो अब जबकि आप ये अध्यात्म में आ गए, सब समझने लगे, वेद शास्त्र भी पढ़ने लगे, तो अब क्या जीवन में बदलाव है, अब क्या गोल है?
हाँ जी। हम्म।
अब मुझे उसके बाद जब मैं यहाँ मतलब आई तो मुझे अध्यात्म में ऐसे ही चढ़ते चढ़ते मेरा जो मॉडर्न साइंस से इंटरेस्ट ख़त्म होने लगा और मेरा स्पिरिचुअल साइंस की तरफ इंटरेस्ट ज़्यादा आने लगा।
हम्म।
ठीक है, मैंने एक और भी काम किया था जिसमें मैंने प्रेजेंट किया था वर्क बुल्गारिया में कि effect of blessed water on the DNA.
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगा कि जब पानी के ऊपर पानी वाइब्रेशंस को अफेक्ट कर सकता है तो हम पानी को ही ब्लेस्ड क्यों नहीं कर सकते। ब्लेस्ड मतलब कि हम पानी को ही हाई वाइब्रेशन क्यों नहीं बना सकते, और उसका डीएनए जो हमारा मास्टर मॉलिक्यूल है जिसे हम अध्यात्म में कारण शरीर कह रहे हैं, उसके ऊपर क्या इफेक्ट होगा।
हम्म। राइट।
तो उसके ऊपर एक ओरिजिनल कंसेप्ट मैंने प्रेजेंट किया था और मुझे वहाँ से गिलबर्ट लिंक पोस्टर अवार्ड भी मिला था।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे ही होते होते मेरा स्पिरिचुअल साइंस की तरफ और मतलब अध्यात्म के ज्ञान को ही गहराई से समझना समझना समझना, ये चीज़ मेरे अंदर आने लगी थी।
हम्म।
फिर ऐसे ही होते होते जब मुझे बेहद का ज्ञान मिला, मतलब आज मुझे लगता है कि मुझे 2 अक्टूबर 2017 में मेरा पहली बार इंट्रोडक्शन मुझे दादाजी का मिला।
हम्म।
और जब मैं दादाजी से जुड़ी तो आज मुझे करीब पाँच साल हो गए, पाँच साल हो गए।
हम्म। पाँच साल हो गए।
और उस समय 2018 आने वाला था, 18 जनवरी, तो मेरे पास बहुत कम समय था। तो मुझे ये था कि उन 2-3 महीनों में मुझे सीखना है।
हम्म। हम्म।
तो मैं अपना जीवन का बता रही हूँ कि जब मैंने ये आध्यात्मिक ज्ञान शुरू किया था तो मुझे ना उन टर्मिनोलॉजीज़ के अर्थ भी नहीं पता थे, जैसे निराकारी, अकारी, साकारी, है ना, मायातीत, कर्मातीत, भावातीत, क्योंकि मेरी जो माइंड में मेमोरी थी वो मॉडर्न साइंस से ज़्यादा कनेक्टेड थी, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन फिर मैंने अपने आप उन वीडियोस को एक बार दो बार शुरू में देखा, फिर एक बेस बन गया। उसके बाद मुझे पूरा जैसे बेहद का ज्ञान जब समझ में आया तो मुझे बहुत बड़ा सर्वोच्च मुझे लगा। मुझे ये लगा कि मतलब अध्यात्म में हम यदि साइंस भी करना चाह रहे हैं आज, या हम सोचना भी चाह रहे हैं कि आकाश तत्व है, या हम इसके प्रूफ भी दे सकते हैं कि सोल मतलब सोल साइंस को चला रही है, सोल बॉडी को चला रही है, सोल साइंस का हम प्रूफ भी दे सकते हैं। ऐसा नहीं है कि उसको किया नहीं जा सकता, उसे भी किया जा सकता है। यदि हम पूरी तरह से एक्सपेरिमेंट को प्लान करें तो चैतन्य शक्ति जीवन को चलाती है और आपके शरीर में उसको एक्सपेरिमेंटल प्रूफ के साथ किया जा सकता है यदि करना चाहे। लेकिन क्या है, उसके लिए आपकी फाउंडेशन स्पिरिचुअल होनी चाहिए। लेकिन अभी मेरा जो मन है, क्योंकि क्या होता है, मैंने अध्यात्म के जीवन में ये भी जाना कि संकल्प ही आपका कारण है इस दुनिया में बार-बार आने का।
हम्म।
यदि मैं उसी संकल्प को पकड़ लूँगी कि मुझे आत्मा के जीवन के अस्तित्व को प्रूफ करना है, क्योंकि आध्यात्मिक जीवन में मुझे ये भी लगा कि सोल जर्नी क्यों करती है, उसकी कोई ना कोई इच्छा रह जाती है, वो अलग-अलग रूप में, किसी के पास परिवार में आने की इच्छा रह गई, किसी को भगवान के देखने की रह गई, किसी को कोई कर्म करने की रह गई।
हम्म। हम्म।
तो सृष्टि को देखते देखते ये समझ में आया कि जो तुमने काम अधूरा छोड़ दिया उसे करने के लिए तुम नेक्स्ट जन्म में आते हो, है ना।
हम्म।
तो मैं अगले जन्म में वापस नहीं आना चाहती। तो मुझे ये लगा कि जब मुझे ज्ञान समझ में आया कि भाई ज्ञान में क्या हो रहा है कि हम मर रहे हैं ना, ये मृत्यु लोक है।
हम्म।
मृत्यु लोक का मतलब है कि हम डेथ को प्राप्त हो रहे हैं, है ना।
हम्म।
और डेथ कैसे होती है ये मुझे साइंटिफिकली अपने नॉलेज से पता है कि हाँ भाई डेथ का क्या मैकेनिज्म होता है ह्यूमन बॉडी के अंदर। जब ज्ञान आया तो उसमें लगा कि पूरे मतलब ज्ञान से हमें क्या पता लगा कि हम एक अमर लोक की स्थापना कर सकते हैं, है ना। पूरे के पूरे न सिर्फ अपने ब्रह्मांड की बल्कि पूरे महाब्रह्मांड की, है ना, पूरे, हाँ, पूरे मल्टीवर्स को हम पूरा का पूरा मृत्यु लोक है बन चुका है।
पूरे मल्टीवर्स के जो मृत्यु लोक बन चुका है।
वो मृत्यु लोक क्यों बना, उसके पीछे क्या कारण है?
हम्म।
तो वहाँ से मेरा बीमारी का कंसेप्ट देखना तो बहुत ही छोटी बात थी, क्योंकि आत्मा की शक्ति ही थी जो कम हो गई, है ना, तो इंसान तो बीमार पड़ेगा।
हम्म। राइट।
आत्मा की जैसी गति हो रही है उसके मुताबिक ही उसका जन्म होगा, तो ये तो एक नेवर एंडिंग साइकिल है, तो उसमें क्यों एंट्रैप होना। उससे ज़्यादा सर्वोच्च एम है कि हम यदि उसका संपूर्ण ही उसको पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर दें तो पूरा मल्टीवर्स को अमरलोक बनाया जा सकता है।
हम्म।
अब रहा सवाल कि कोई ये सोचे कि मल्टीवर्स अमरलोक कैसे बन सकता है, तो इसको समझने के लिए आपको डेथ को समझना पड़ेगा कि डेथ क्यों होती है, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
सबसे पहली बात कि यदि हम अपने शास्त्रों को भी देखें तो हम ये जानते हैं कि जब सतयुग, द्वापर, त्रेता, कलयुग, ये चार युग हुए, सबके अंदर आत्मा की गति अलग थी, आत्मा जैसे सोचती थी वो सब अलग था, आत्मा की आयु अलग थी, आत्मा का कार्य करने की कैपेसिटी अलग अलग थी।
हम्म।
जैसे हम बहुत सारे देखते हैं तो हम ये देखते हैं कि पहले ओरली सब कुछ पढ़ाया जाता था, आत्मा कंठस्थ कर लेती थी, कोई लिखता नहीं था। आज आप छोटी सी कोई बात लिखते हो आप भूल जाते हो। तो यहाँ से आपको ये समझ में आता है ना कि लाइक आत्मा की जो शक्ति थी अंदर वो अलग अलग थी।
हम्म।
जब आत्मा पावरफुल थी वो एक अलग तरह से काम करती थी, उसकी आयु भी लंबी थी। लेकिन जब आत्मा की आज शक्ति कम हो गई तो आज सौ साल का भी आयुष नहीं रहा, उससे भी कम होता चला जा रहा है। इसका मतलब कोई ना कोई शक्ति आपको ऐसे अंदर से चलाती है जो आपके जीवन को परिवर्तन कर रही है। अब हम यदि इसी मृत्यु लोक की, इसी आज की बात करें तो कोई दस साल में भी जाता है, कोई बीस साल में भी जाता है, कोई सौ साल में भी जाता है। लेकिन आज भी ऐसे ऋषि मुनि और तपस्वी होंगे जो कहीं ना कहीं ध्यान बैठकर साधना कर रहे होंगे और उनकी आयु भी हो सकता है हज़ार साल, दो हज़ार साल, तीन हज़ार साल होगी। हो सकता है वो हिमालय पर्वत में हो, ज्ञानगंज में हो, कहीं भी हो, ऐसी बहुत सारे मिलती है। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं हमारे अंदर जो एज रेगुलेट हो रही है उसका भी कोई ना कोई मैकेनिज्म है, है ना।
हम्म। हम्म।
नहीं तो ऐसा तो नहीं है बल्कि वो तो इतना नहीं खाते, वो तो इतना, लेकिन ध्यान और साधना से वो कहीं ना कहीं हमारा बॉडी एक अलग पैरामीटर पे काम कर रही है। तो हम जो साइंस में समझते हैं वो ये है कि हमारा जो डीएनए है उसके अंदर क्या होता है, उसमें उसके टिप्स पे हम बोलते हैं कि टीलोमियर।
हम्म।
टीलोमियर क्या होता है कि हमारे अंदर जो डीएनए है वो प्रोटीन के साथ कॉम्प्लेक्स बनाकर क्रोमोसोम बना लेता है। तो हम सबके अंदर 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं और क्रोमोसोम्स की जो टिप्स होती है उसको हम टीलोमियर कहते हैं। तो क्या होता है कि जब भी हमने पढ़ा होगा, मतलब साइंस से जो बिलोंग करते हैं उनको पता होगा कि हर सेल की अपनी एक लाइफ होती है, है ना। तो जैसे हम आज हैं, हम बचपन में वैसे नहीं थे, हम समय के साथ साथ हमारी सोच समझ, हमारा फिजिकल फॉर्म सब कुछ बदलता जा रहा है, हम एक जैसे तो नहीं है। तो क्यों बदलता जा रहा है? क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन सेल के अंदर आपके आकाश, अग्नि और वायु से वाटर में जा रही है या आपके जो पांच तत्वों में रजिस्टर हो रही है, सेल ने ऑटोमेटिक मैकेनिज्म बनाया हुआ है कि उस इन्फॉर्मेशन को एक समय के बाद डिस्ट्रक्ट होना है और नई इन्फॉर्मेशन को इनकॉर्पोरेट होना है, तभी वो आपका संस्कार बन जाता है ना, तभी आप उसको कर पाते हो। तो इसमें क्या होता है, इस पूरे प्रोसेस में एक सेल के बाद, सेल डेथ के बाद जब नई सेल बनती है तो उस समय में टीलोमियर की शॉर्टनिंग होने लगती है।
और हम मतलब हर रेप्लिकेशन में हर बार जब डीएनए दोबारा एक नई सेल बनती है, दोबारा डीएनए का पूरा मॉलिक्यूल बनता है, तब डीएनए थोड़ा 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 शॉर्ट होता चला जाता है। तो इसको हम बोलते हैं टीलोमियर शॉर्टनिंग। टीलोमियर शॉर्टनिंग ही कारण है हमारी एजिंग का। एजिंग का मतलब हमारी डेथ का। तो एक पॉइंट पर आकर के एक ऐसा पॉइंट आ जाता है कि जहाँ पर सेल को डेथ होना ही होना है। और जब ये क्यूमुलेटिव इफेक्ट पर मतलब पूरी तरह से ये होता होगा, तो हमारे शरीर का जो सूर्य है, सूर्य है हमारे शरीर में माइटोकॉन्ड्रिया, जो अग्नि तत्व है हमारे शरीर का, तो हर सेल के अंदर एक माइटोकॉन्ड्रिया पावर हाउस होता है। तो इन सब के कंबाइंड इफेक्ट से सेल अल्टीमेटली डेथ को प्राप्त होती है। तो जब सेल डेथ होनी शुरू हो जाती है तो टिश्यू और ऑर्गन तो डेथ होना ही होना है, है ना। हम इसको अध्यात्म की दृष्टि से कहते हैं कि हमारी आत्मा चली गई, लेकिन कहीं ना कहीं आत्मा आपके इन पांच तत्वों के अंदर इंटीग्रेटेड है। और जब उस मैकेनिज्म को या उस एनर्जी के पॉइंट को डिके होकर ख़त्म होना है, मतलब उसको दूसरे फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होना है, तो वो आपको फिजिकल बॉडी में सेल डेथ के रूप में अपीयर हो रहा है। अब यदि इस आकाश तत्व को बहुत एक्सपेंड कर दिया जाए, मतलब ये शॉर्टनिंग तो हो रही है, लेकिन ये शॉर्टनिंग कितनी होगी? ये पाँच बेस पेयर छूटेगा, टेन बेस पेयर जाएगा, हंड्रेड बेस पेयर जाएगा, टू हंड्रेड बेस पेयर जाएगा, ये सब में अलग अलग है। इसीलिए हर एक के अंदर डेथ का मैकेनिज्म अलग है। कोई व्यक्ति ट्वेंटी ईयर्स में एटी ईयर्स का दिख रहा है आपको, कोई फोर्टी ईयर्स में आपको यंग दिख रहा है, है ना।
हम्म।
तो this is related with the telomere ageing.
हम्म।
आज हमारे लिए भगवान ने जीने के लिए बनाई प्रकृति, मतलब नेचर।
हम्म।
तो उस प्रकृति के अंदर मतलब अब जो एनर्जी है हमारे जीने के लिए तो बाहर के मतलब पांच तत्व ही बने हैं ना, तो हम वहीं से तो एनर्जी ले रहे हैं। तो ये आकाश तत्व हमारे यहाँ कहाँ जुड़ा है? इस वायु तत्व के अंदर। तो यहाँ पे भी आकाश और वायु है। तो आज हमें ज्ञान से क्या पता लग रहा है कि हमारा ये वायुमंडल ही हैवी हो गया है ना।
हम्म।
तो जब वायुमंडल ही हैवी हो गया तो उस पूरे प्लेनेट की जो एनर्जी है वही अपने आप में एक अलग तरह से ट्रांसफॉर्म हो गई। तो आप all the time you are in touch with the energy field, but क्योंकि हर आत्मा का अपना खुद का भी ऑरा है, वो ऑरा क्या करेगा, वो उस एनर्जी फील्ड से अपने मैचिंग की एनर्जी फील्ड को वो ले सकता है। तो इसलिए हम यही देखते हैं कि किसी पर कोई प्रभाव हो भी रहा है, दूसरे पर प्रभाव नहीं भी हो रहा है ना। हर व्यक्ति पर अलग अलग प्रभाव हो रहा है। कोई यह है कि जो दुनिया में जो कुछ हो रहा है उसी को सच समझता जा रहा है, तो और कोई उसके ऊपर प्रभावित ही नहीं हो रहा, वो सत्य को देखता जा रहा है, मतलब एक असत्य की तरफ जाता जा रहा है और एक सत्य को देखता जा रहा है।
हम्म।
तो कैसे देख पा रहा है? This is just because of the difference in energy levels, right. तो अमर लोक की स्थापना क्या है कि जो आपकी चैतन्य शक्ति थी वो आज किसी भी स्टेट में हो सकती है, लेकिन जब आत्मा की मूल शक्ति परम लाइट की फॉर्म में आ जाएगी, है ना, उसके चारों ओर जैसे बल्ब के चारों ओर कपड़ा ढकने से वो उसकी रोशनी कम हो गई, इसी तरह से आपके कर्म बंधनों ने आपके चारों ओर जो लाइट के चारों तरफ माइट है उसने उसके प्रकाश को ढक दिया।
हम्म।
तो जब आत्मा भगवान को या बेहद को, मतलब बेहद का मैंने पहले भी कहा कि लाइक बेहद क्या है, अपने आप में इनफाइनाइट है, और पूरे मल्टीवर्स तक का हम यदि पूरे इस एनर्जी ग्रेडियंट को देखें तो वहाँ पर वो मृत्यु लोक है, मतलब वहाँ पर एनर्जी की एक ऐसी फॉर्म है जिसने डिके होना ही होना है, ठीक है, वो डिके होगा। अंतर इतना है कि वो ब्रह्मांड में है तो पावर अलग है, जैसे दादाजी बताते हैं एक से चार कला, है ना, फिर हम देखते हैं कि भाई आठ से दस कला, फिर दस से चौदह कला, तो इस तरह से जितना आप ऊपर जाते जाते हैं कलाओं में पावर बढ़ती जा रही है। लेकिन फिर भी वो कलाएं मल्टीवर्स तक ऐसी हैं कि जो पावर बहुत लंबे समय के बाद डिके हो, लेकिन वो डिके होगी ज़रूर। हम इसको ऐसे समझ सकते हैं कि यदि यहाँ पर सपोज हंड्रेड ईयर्स में हो रही हो और यदि हम गैलेक्सी में कोई लाइफ को देखें तो वहाँ पर हो सकता है वो लाखों साल में हो, वहाँ पर करोड़ों साल में हो, लेकिन उस एनर्जी को डिके होना है। लेकिन जहाँ से बेहद की दुनिया शुरू होती है वहाँ का मतलब है कि वो अमर लोक है, मतलब वो एनर्जी डिके नहीं होगी, है ना। तो इसीलिए ही जब आप बेहद से लेकर पूरे बेहद के बेहद तक अनंत में जाते हैं, ग्यारह हज़ार एक पीढ़ी तक, तो वहाँ से उस पावर को लेने का मतलब है कि आप उस एनर्जी को, मतलब वो डिके नहीं होगी, वो डिके नहीं होगी, वो एनर्जी ही फाउंडेशन बनेगी आपके इमॉर्टल वर्ल्ड की, क्योंकि वही चैतन्य शक्ति है।
हम्म।
वो चैतन्य शक्ति कैसे आएगी इस धरती पर? क्योंकि दादाजी का अल्टीमेट मकसद क्या है कि एक अमर लोक की स्थापना करना। कैसे करना? अपने बेहद के बच्चों के द्वारा करना।
हम्म।
और कैसे करना? परम लाइट परम प्रकाश को यहाँ उतारना, ठीक है। तो परम लाइट परम प्रकाश को यहाँ उतारना एक बहुत ही सिंपल सी बात है, ये क्वांटम एंटेंगलमेंट है। कौन उतार सकता है? बेहद की आत्माएं उतार सकती हैं, क्योंकि बेहद की आत्माओं के अंदर ही बेहद की परम लाइट है, है ना। उन्हीं के अंदर वो सबसे बड़ा, मतलब हम कह सकते हैं जो हमने कॉमन बल्ब का एग्जाम्पल दिया कि वो आत्मा की शक्ति वो आपको मानव के रूप में दिखाई तो दे रहे हैं, लेकिन उनके अंदर ही वो परम लाइट परम प्रकाश की शक्ति है। वो परम लाइट परम प्रकाश की शक्ति ही अपने मूल सोर्स से कनेक्ट हो सकती है, और वो जितना ज़्यादा उसको याद करेगी तो वो वहाँ से उसी पावर का कैरियर बन जाएगी। वो बन जाएगी तो उसके बाद वैसे ही वाइब्रेशंस अंदर चेंज होने शुरू हो जाएंगे। और क्योंकि ज्ञान ही हमें ये बताता है कि आत्माओं से आत्माओं का सर्जन हुआ, जैसे बेहद का ज्ञानी हमें बताता है कि हम पहले 108, फिर 1008, फिर 16,000, फिर 9 लाख, फिर 2 करोड़, तो जैसे मूल वतन बनता है, आत्माओं से आत्माओं का सर्जन होता है। तो इसका क्या मतलब है? इस बात का मतलब है कि सभी आत्माएं एक दूसरे के साथ एनर्जी से कनेक्टेड हैं। तो यहाँ से हमें जब हम ज्ञान की फाउंडेशन हमें मिलती है तो हमें साइंस की फाउंडेशन, साइंस तो कुछ भी नहीं है, साइंस तो सिर्फ एक ऊपरी तत्वों को देख रहा है, उससे कभी भी मानव समाज की सेवा नहीं की जा सकती।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस पूरी जर्नी में जब ये पूरा बेहद का ज्ञान समझ में आता है, तब मतलब बीमारी नहीं, मतलब बीमारी का कोई अस्तित्व ही नहीं है अपने अंदर। बीमारी का अस्तित्व क्या है कि आत्मा की शक्ति कम है। आत्मा यदि अपने ओरिजिनल फॉर्म के अंदर वापस से ट्रांसफॉर्म हो जाए तो उसको, और वो एक ऐसे फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाए जैसे दादाजी कहते हैं कि इस आगे आने वाले फ्यूचर में कि दस कला की पावर डाली जाएगी, वो दो इंस्टॉलमेंट में होगी, जैसे पहले चार कला की पावर फिर छः कला की पावर। तो क्या है, और वहाँ पर छः कला की पावर भी किस में होगी? आकाश, अग्नि और वायु में। तो वहाँ पर जब तीनों तत्व ही आपके परम लाइट के बन गए तो आपके अंदर आगे बाकी के और दोनों तत्वों की चिंता करने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो इसलिए क्या था कि इस पूरी स्पिरिचुअल जर्नी में जो साइंस में कभी डॉक्टर से लेकर साइंटिस्ट तक शुरू हुई थी, अब मुझे लगता है कि लाइक मेरा एक जीवन का सिर्फ एक ही परम लक्ष्य है, multiverse Spiritual science और मल्टीवर्स ट्रांसफॉर्मेशन।
हम्म। और spiritual scientist, yes.
मतलब जब आप उस मल्टीवर्स को ट्रांसफॉर्म कर देंगे तो आप इस पूरी दुनिया को राहत दे सकते हो।
हम्म।
इस पूरी दुनिया में जो पूरी अनंत सृष्टि है, है ना, जहाँ इंसान समझ ही नहीं पा रहा क्योंकि उसके चारों ओर इतनी लेयर लग गई है ना।
हम्म।
आप सोच के देखें कि यदि एक ब्रह्मांड को बने एक सौ अट्ठानवे करोड़ साल हो गए और उसके आगे एक हल्की सी परत उस प्रकाश को रोक सकती है, तो उस आत्मा की शक्ति के आगे एक हल्के से कर्म बंधन ने उसके चारों ओर कितनी लेयर्स डाल दी होंगी और उसके संकल्प आज दुनिया में कैसे चलते होंगे, है ना। और यदि संकल्पों से सृष्टि बन रही है तो उसके संकल्प भी तो इस सृष्टि के अंदर जा रहे हैं। तो एक तरह से ये एक नेवर एंडिंग स्टोरी बन जाए, इससे अच्छा यह है कि सबसे बढ़िया है कि मल्टीवर्स को ही ट्रांसफॉर्म कर दिया जाए। और जब मैं इस ब्रह्मांड को भी देखती हूँ, मतलब हर चीज़ को जब मैं गहराई से समझ तो मुझे ये कंसेप्ट समझ में आता है कि हम कभी भी देखें कि बेहद का ज्ञान ही हमें जो सत्य की तौर ले जाता है। वो इसलिए ले जाता है कि जैसे हम अपने यदि इसी ब्रह्मांड की बात करें कि धरती है हमारी, इस धरती के ऊपर भी सात लोक हैं, इस धरती के नीचे भी सात लोक हैं, इस धरती के ऊपर ब्रह्मापुरी, विष्णुपुरी, शिवपुरी, फिर परमधाम है, है ना। लेकिन हम इस धरती के नीचे सात लोगों के नीचे देखें तो छप्पन करोड़ नरक हैं। तो कभी हम इसको ये नरक या लोकों के रूप में ना देखें, तो आप एक तरह से ऐसे समझो कि धरती हमारी क्या है, एक सेंटर पॉइंट है, इसके ऊपर पॉजिटिव पावर का ग्रेडियंट है। ये सात लोग क्या हैं, हर एक के अंदर कंपोजिशन अलग है, लेकिन जैसे जैसे जाते जा रहे हैं हल्की होती जा रही है पावर, शक्ति बढ़ती जा रही है, और नीचे की तरफ आप जितना जाते जा रहे हो पावर घटती जा रही है। तो इसी तरीके से बैलेंस क्या है कि जब ऊपर और नीचे की दुनिया बैलेंस रहेगी तब धरती पर संतुलन रहेगा, और यदि जहाँ भी नेगेटिविटी ज़्यादा हो जाएगी तो नीचे का तत्व भारी होना शुरू हो जाएगा। मतलब एनर्जी को ट्रांसफॉर्म होना है तो सिर्फ बेहद का ज्ञान ही है हमें जो ये बताता है कि जैसे जैसे समय बीतता जाता है, युगांतर बीतते जाते हैं, चतुर्युग बीतते बीतते जाते हैं, वो चतुर्युग क्या करते हैं, वो क्रिएटर को भी नीचे लाते जाते हैं। तो यही एक कारण है कि क्रिएटर की पावर भी समय के साथ साथ कम होती चली जाती है, है ना।
हम्म।
उनकी शक्ति ना सिर्फ उस ब्रह्मांड को चलाने में यूज़ हो रही है, बल्कि उनको भी फिर नीचे आना पड़ता है। तो उनकी पावर यदि एक शिव भगवान की पावर एक से चार कला की है तो उस पावर को भी आगे कम होना है, है ना, वो पावर भी कम होती चली जाएगी। तो हम किसके ऊपर जाते हैं जब हम दुनिया में प्रेयर करते हैं या जीवन में कुछ भी देखते हैं, तो असली सारा खेल सिर्फ एनर्जी का है, सारा खेल सिर्फ पावर का है, है ना। तो पावर ही जब हमारे अंदर कम हो जाएगी और हम पावर के सोर्स को ही याद करते हैं, हम जीवन में कोई भी कार्य करते हैं उस पावर के सोर्स को याद करते हैं। और हमारा जहाँ तक ज्ञान क्या करता है, ज्ञान आपकी बुद्धि को खोलता है, ज्ञान आपको ये बताता है कि असीमित पावर भी अवेलेबल है। बस हम यहाँ पर लिमिट रहकर ये ना रह जाएं कि हमें इस यदि ब्रह्मांड में जो पढ़ते आए हैं, हम यदि ब्रह्मांड तक ही अपने आप को सीमित कर दिया तो हम फिर अनंत से नहीं जुड़ पाएंगे। लेकिन हम यदि अनंत को समझ लेंगे तो हम अपने जीवन को बहुत जल्दी ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। तो इसलिए ये एम मुझे सबसे सर्वश्रेष्ठ लगा कि मेरी वहाँ से वो यात्रा ख़त्म होती है, मेरी यात्रा अभी स्पिरिचुअल साइंस की तरफ आती है और दूसरा मेरी यात्रा मल्टीवर्स ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ आती है।
हम्म। तो जब आप धीरे धीरे जब ये कंसेप्ट समझ रहे थे, जैसे आपने आत्मा का कंसेप्ट समझा, ब्रह्म का कंसेप्ट समझा, शिव, परम शिव, महाशिव, परम महाशिव का जब कंसेप्ट समझा, तो आप एनर्जी को किस तरीके से देखते थे कि इन सबके अंदर की एनर्जी को आप साइंस की दृष्टि से देखा जाए तो क्या एग्जांपल से समझा सकते हैं?
हम्म। देखिए क्या है कि एनर्जी की स्टेट में क्या है कि हर हर चीज़ को कोई ना कोई बना रहा है, है ना।
हम्म।
हमने देखा कि हमने आज साइंस में क्या पढ़ लिया था, एटम बना, तो वो एक मैटर की, मतलब हमें जो भी चार तत्व नज़र आ रहे हैं, अग्नि, वायु, है ना, जल और मिट्टी, तो ये जो चार तत्व नज़र आ रहे हैं, हमने इसके अंदर में एटम देखा। मैं कभी-कभी सृष्टि को भी देखती थी, मैंने हमेशा जो सीखा वो नेचर से सीखा।
हम्म।
जैसे मैं कभी-कभार ऐसा सोचती थी कि जैसे मान लीजिए कहीं समुद्र है, तो वहाँ पर क्या है कि वहाँ पानी ही पानी है, मतलब समुद्र में क्या है, अथाह जल है।
हम्म।
कहीं पर हम देखें तो माउंटेन्स ही माउंटेन्स हैं, उस पूरे एरिया में माउंटेन ही है।
हम्म।
आप डेजर्ट में चले जाओ तो वहाँ पूरा का पूरा रेत ही रेत है। तो मेरे मन में ऐसे प्रश्न आया करते थे कि मतलब वहाँ पर ऐसा क्यों है, वो पूरा का पूरा एरिया ही ऐसा है, है ना, तो क्या कोई बना रहा है वहाँ पर?
हम्म।
तो ऐसे ही मेरे दिमाग में जब मैं ज्ञान को सुनती रहती थी, समझती रहती थी, तो मुझे लगता था कि वहाँ की एनर्जी फील्ड ही ऐसी है, मतलब जहाँ पानी बन रहा है इसका मतलब वहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अपने आप बन रहा है, है ना, वो तत्व बनाता जा रहा है ऐसा कि वो ऑटोमेटिकली पानी बनेगा, फिर कंडेंस होगा, फिर पानी बनेगा, तो वो वहाँ पर पानी ही पानी बनता रहेगा।
हम्म। अच्छा।
आप यदि पर्वत को देखेंगे तो वहाँ पर जैसे सिलिकॉन डाइऑक्साइड, हम यदि देखें ऑक्सीजन ही है, सिलिकॉन है, लेकिन वहाँ की एनर्जी फील्ड उसी तत्व को बना रही है।
हम्म।
तो उस एलिमेंट को यदि आप उसका सॉइल का एनालिसिस करोगे एलिमेंटल लेवल पे, तो आपको ये पता लगेगा कि वहाँ की कंपोजिशन ही ऐसी है कि वो अपने आप ही छोटा पर्वत, फिर बड़ा पर्वत, फिर पर्वत, फिर पर्वत, वो बनते ही चले जाएंगे। ऐसे ही जहाँ सैंड बन रही है वो बनती चली जाएगी, कोई बना नहीं रहा। इसी तरह से प्रकृति अपने आप में बैलेंस्ड है, है ना। तो यहाँ से मुझे तत्व का कंसेप्ट समझ में आया कि कहीं पर यदि जल बन रहा है तो एनर्जी फील्ड अलग है। फिर मैं भगवान को भी देखती थी कि कहीं भगवान जैसे उंगली रखी उन्होंने, पूरा रखा कि पूरा जल सुखा दिया, तो मैं सोचती थी कैसे कर देते थे भगवान ऐसे, मतलब और मंथन चलता है कैसे हो जाता होगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैंने कहा ईश्वर तो हैं, उनको पता होगा कि इस एनर्जी फील्ड को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो उनको ये सीक्रेट पता होंगे।
हम्म। हम्म।
अब भगवान ने गोवर्धन पर्वत उठा लिया, इसका मतलब उस पूरे के अंदर पर्वत में कहीं ना कहीं एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पर मास जीरो हो जाता है, तो उन्होंने हटा लिया।
हम्म।
तो मेरा इंक्लिनेशन इसीलिए स्पिरिचुअल साइंस की तरफ भी ज़्यादा आता गया कि मैं जो ब-, मतलब, अ, धर्म की दृष्टि से हम या अध्यात्म की दृष्टि से देखें वो चीज़ें कैसे होती थी।
हम्म।
तो इसी तरह से जब दादाजी ने कहा कि भाई शिव हैं, कि शिव भी अनंत हैं, बिल्कुल सही बात है कि जब हर इतने सारे मल्टीवर्स हैं तो एक ही यदि शिव भगवान ही एक के पिता हैं तो सबके कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्रिएटर है, तो उनको भी करने वाले महाशिव हैं। तो क्या हुआ कि उनका पावर का सोर्स अलग हुआ, है ना। वो पावर का सोर्स मैंने इसी तरह से समझा कि लाइट ही सबसे ओरिजिनल पावर सोर्स है, लेकिन लाइट पर क्या कर रही है और सुप्रीम एलिमेंट, मतलब हम जितना नीचे की तरफ आते जा रहे हैं वो सुप्रीम एलिमेंट्स यूज होते जा रहे हैं, है ना, और ऊपर जाते जा रहे हैं तो सुप्रीम एलिमेंट्स की फॉर्म बनती जा रही है। अब बेहद से बेहद तक की दुनिया में क्या चेंज आ रहा है, परम लाइट की क्वालिटी, मतलब परम लाइट तो है, परम लाइट तो बेहद की कला से शुरू हो गई, लेकिन हम बेहद के बेहद तक जाएंगे तो परम लाइट की क्वालिटी इंक्रीज होती जा रही है।
हम्म। हम्म।
तो जब हम ये चीज़ समझ लेते हैं और अपनी बुद्धि को जब हम इतना लेते जाएंगे तो आपके अंदर वो परम लाइट परम प्रकाश आता ही जाएगा।
राइट। हम्म।
तो सबसे सर्वोच्च एम जहाँ आकर मेरी, मतलब मुझे ये लगता है कि मेरी, अ, यात्रा, अ, समाप्त होती है, वो यही है कि एक सबसे सर्वोच्च एम मिल गया मुझे अध्यात्म जगत में आने के बाद।
हम्म। हम्म। राइट।
और उसमें सिर्फ एक ही जने का कल्याण नहीं है। क्यों? क्योंकि आप यदि कोई भी एक एम लेते हो, आप क्या करोगे? आप एक डॉक्टर बन जाओगे, एक साइंटिस्ट बन जाओगे, एक टीचर बन जाओगे, आप एक लिमिटेड लोगों को सिर्फ, अ, मतलब हील कर सकते हो। आज आप देखते भी हो कोई एक इन्वेंशन करता है, हम्म, और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सर्वोच्च आप क्या कर लोगे? कोई आपको बहुत एक इन्वेंशन कर लोगे, कोई एक प्राइज़ दे देगा, उसके बाद भी थोड़े दिन बाद कोई और आएगा, वो कहेगा ये थ्योरी ठीक नहीं थी, वो थ्योरी ठीक थी, है ना।
सही बात है।
इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं होता। एक अच्छे डॉक्टर बन जाओगे आप, बिना पैसे का किसी का इलाज कर लोगे। एक अच्छे ज़्यादा राजनेता बन जाओगे, एक अपने देश का, स्टेट का कल्याण कर लोगे।
और क्या करें?
लेकिन जब आप पूरे मल्टीवर्स को परिवर्तन करोगे तो आप एक नए युग का निर्माण करोगे। मतलब एक ऐसी दुनिया जो पूरी अमरलोक होगी और जहाँ से दुखों का सर्वोच्च, मतलब पूरी तरह से आप उसे दूर कर सकते हो।
हम्म।
तो यही मुझे सर्वश्रेष्ठ एम नज़र आता है,
हम्म। तो आपने तो बहुत बढ़िया बताया कि जीवन का अंतिम लक्ष्य भी बता दिया आपने।
जीवन का अंतिम लक्ष्य मेरा अब यही मेन लक्ष्य है, बस एक ही लक्ष्य है, एक ही संकल्प है, मल्टीवर्स को ट्रांसफॉर्म करना और स्व परिवर्तन करना।
यस। हम्म।
और मैं ऐसा मानती हूँ कि जितना भी मैंने जीवन में संघर्ष देखा, जैसा मैंने आपको पहले कुछ वीडियो में पहले वाले में बताया भी कि बहुत संघर्ष थे, अब मैं आपको इसी चीज़ को आध्यात्मिक दृष्टि से दिखाती हूँ।
हम्म। हम्म।
यदि मैं उसको संसार की दृष्टि से देखूँ तो कोई ये कहेगा कि मैंने बहुत संघर्ष देखे, मैंने पीएचडी में मुझे कोई सपोर्ट नहीं मिला, पीडीएफ में पेपर पब्लिश नहीं हुए। लेकिन मैं ऐसा समझती हूँ आज जब मैं अध्यात्म के जीवन में आ गई कि भगवान की इतनी कृपा थी मुझ पर कि आज हम जब अपनी आध्यात्मिक यात्रा शुरू करते हैं या आज हमें अपना स्व परिवर्तन भी करना है, तो आत्मा को क्या होना है?
हम्म।
आत्मा को नष्ट मोहा होना है, आत्मा को जीते जी जीवन मुक्त होना है, है ना, आत्मा को भावातीत होना है, आत्मा को कर्मातीत होना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब आप देखोगे जब ज्ञान आ जाता है तो आप कर्म से अतीत हो ही जाओगे। मतलब कहाँ एक कर्म को पकड़ के बैठती, यदि मेरे पास ज्ञान ना होता तो शायद आज मैं भी किसी रिसर्च में और काम कर रही होती।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब मुझे आज एक फाउंडेशन ही पता लग गई कि जीवन के अंदर इसका मूल कारण ये है, तो आप कर्म से अतीत हो ही जाओगे, आप उस कर्म के पीछे भागोगे नहीं।
हम्म।
इच्छाओं से क्या है कि जब आपने जीवन में ऐसी परिस्थितियाँ आपके पास लगातार आती हैं कि आप बहुत ईमानदारी से सर्वश्रेष्ठ प्रयास कर रहे हो, वो चीज़ में आपको फल नहीं मिल रहा, तो आप दुनिया की दृष्टि से देखोगे कि अरे मेहनत करी नहीं मिला, लेकिन आपको ये नहीं पता कि तब आप भगवान की कृपा उसमें छुपी होती है कि वो आपकी इच्छाओं को समाप्त कर रहा होता है। वो इच्छाओं के पीछे, मतलब दुनिया में इच्छा क्या है कि जब दुनिया में इच्छा आ रही है ना, तो दुनिया में जीवन की यात्रा शुरू हो रही है, और जब आप इच्छा मात्रम अविद्या बन रहे हो ना, तो भगवान की तरफ यात्रा शुरू हो रही है।
एग्जैक्टली। हम्म। हम्म।
तो जहाँ मैंने बचपन में भगवान का ही साथ पकड़ा था, मुझे लगता है कि इन सारी परिस्थितियों में भगवान मुझे अपने क्लोज ही लेकर जा रहे थे, है ना।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए मुझे कभी भी ऐसा महसूस नहीं होता कि जीवन में मैंने क्या खाया। और बाकी जब आप मेहनत से काम करते हो तो आपका जो आत्मबल है ना, वो अपने आप बढ़ना शुरू हो जाता है, और जो चीज़ें आपको मिलती हैं उसमें संतोष आपके पास अपने आप आ जाता है। तो भगवान के जो गुण हैं वो आप इन परिस्थितियों को डील करते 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 आप मतलब एक्सेप्टर के स्टेट से ना गिवर स्टेट में आ जाते हो, गिवर के स्टेट में।
हम्म। हम्म।
और कोई भी चीज़ को छोड़ते समय आपको कोई तकलीफ नहीं होती, वो त्याग तपस्या वो आपके अंदर अपने आप ही आ जाती है कि मुझे उसके पीछे भागना नहीं है। तो आपकी जो जीवन में भाग है वो समाप्त हो जाती है, और आपका जो ध्यान है, जो आपकी यात्रा है, वो प्रभु की ओर और ज़्यादा मतलब प्रबल हो जाती है। तो इसलिए मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि जीवन में कोई भी परिस्थितियाँ आएँ, कभी भी उन्हें हमें घबराना नहीं चाहिए, बल्कि हमें ये होना सोचना चाहिए कि ये परिस्थितियाँ हमें क्यों आ रही है। लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि उन परिस्थितियों को आप भगवान का साथ और उनका हाथ पकड़कर ही जीवन में आगे बढ़ें। तो ईश्वर आपको दिखाई दे रहे हों या ना दे रहे हों, लेकिन वो आपको सही मार्ग पर ले जाएंगे, ऐसा मैं हंड्रेड क्या मोर देन हंड्रेड परसेंट विश्वास रखती हूँ। तो इसलिए कहीं भी जो कुछ भी मैंने पाया या खोया, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है कि मैंने क्या पाया।
हम्म।
मेरे को ये लगता है कि मेरी यात्रा प्रभु को पाने की यात्रा थी, तो आज मैं संपूर्ण सृष्टि के परम पितामह से मिल गई, इससे ज़्यादा मेरी और अब आगे मेरी और कोई इच्छा ही नहीं है, और उनका एम ही मेरा एम है।
हम्म। एग्जैक्टली। तो ये देखिए, ये जैसे बहन जी बता रही है कि बहुत ही गहरी बात उन्होंने बताई कि अब उनके आ, अब उनका लक्ष्य जो है वो विश्व कल्याण का ही अब रहा है और उसके लिए ही वो अभी आगे पुरुषार्थ कर रही हैं, क्योंकि स्थूल साइंस जो है उसकी एक लिमिटेशन है, पर स्पिरिचुअल साइंस की कोई लिमिटेशन नहीं है, क्योंकि वो हमसे हमसे जुड़ा हुआ है, हम मतलब हमारी आत्मा से जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे जो कार्य हो रहा है हमारे आत्मा पे कार्य हो रहा है, हमारे मन पे, बुद्धि पे, संस्कारों पे कार्य हो रहा है। तो जब स्व परिवर्तन पे ही कार्य करना है, जो अपने आप पे ही कार्य करना है, तो फिर बाहर की दुनिया तो जब बदलेगी तब बदलेगी, पहले हम हमारी अंदर की दुनिया बदलेगी। तो खैर बहुत ही अच्छी बात बहन जी ने बताया। आप कोई मैसेज देना चाहेंगे समाज के लिए?
हाँ जी, मैं बिल्कुल देना चाहूँगी। मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहूँगी कि आप अपनी असली शक्ति को पहचानें।
हम्म।
आपकी असली शक्ति इस दुनिया के अंदर नहीं है। हर इंसान के अंदर एक इनफाइनाइट पोटेंशियल है। क्यों? क्योंकि वो उसका जो असली स्वरूप है वो ब्रह्म स्वरूप है, और ब्रह्म जब आ जाता है ना, तब वहाँ पर उसके साथ कोई कर्म बंधन नहीं जुड़ा, कोई पावर नहीं जुड़ी, कोई कला नहीं जुड़ी।
हम्म।
मतलब आप बिल्कुल अपने आप को उस शक्ति को, मतलब आपके चारों ओर जो ये लेयर्स बन गई है ना, जिसके कारण हम भ्रम के अंदर जा रहे हैं। हो क्या रहा है कि हम सत्य की तरफ ना जाकर हम भ्रम की तरफ जा रहे हैं। हम सोच रहे हैं भगवान नहीं दिख रहा, भगवान है या नहीं है। हम सोच रहे हैं कि आत्मा हमें दिख नहीं रही, आत्मा है या नहीं है। तो हम क्या कर रहे हैं कि जो भौतिक जीवन में हो रहा है हम उसी के पीछे भागे जा रहे हैं, और परेशानियां कम होने की बजाय जो जिस पे विश्वास कर रहा है, जिधर मेजोरिटी जा रही है, हम ये सोच रहे हैं कि उधर ही सत्य है, लेकिन ऐसा नहीं है, है ना। सत्य आपके अंदर ही है। आपको जब आप उसे अपने जीवन में उतारेंगे, मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैंने ना जब ज्ञान को सुनना शुरू किया था, ये बिल्कुल सत्य है कि मैं, मुझे इन टर्म्स के भी मतलब नहीं पता थे, लेकिन मैंने को आज यदि आप मुझसे बेहद के ज्ञान में, मतलब दादाजी का ही आशीर्वाद है, आप मुझसे कुछ भी पूछेंगे मैं आपको बता सकती हूँ।
हम्म।
तो वो इसलिए था कि मेरे अंदर एक भावना थी कि मुझे ना सत्य को जानना है। तो जिस तरह से यदि आप भी सत्य को जानना चाहते हैं ना, जो भी व्यक्ति अपने जीवन में सत्य को जानना चाहता है, तो वो ज्ञान को सुने, उसे समझे, और जब आप उसे समझकर अपने जीवन में उतारोगे तब आपको ये पता चलेगा कि अध्यात्म की शक्ति क्या है, आपके खुद की आत्मा की शक्ति क्या है।
हम्म।
वो आपको जो ये कवरिंग चढ़ जाती है ना, ये हम स्थूल में आग की अग्नि से जला सकते हैं तभी वो हटेंगी, लेकिन आपकी आत्मा के चारों तरफ जो ये माइट आ गई है ना, इसको आप योग अग्नि से जला सकते हो। तो योग अग्नि में आप किससे योग लगा रहे हो और कैसे योग लगा रहे हो, हर किसी में वो बस आप पे डिपेंड करता है। आप यदि अपने आप को सिर्फ ब्रह्मांड तक ही सीमित रखोगे तो दादाजी हमें बताते हैं कि 1 से 4 कला की पावर है वहाँ पर, है ना। और हमने जैसा कि देखा कि जब स-, संतुलन होता है तो वो भी पावर क्रिएटर की कम होती जाती है। यही एक कारण है कि जो हमारा मल्टीवर्स 100 कला के ब्रह्मांड में था वो आज माइनस सौ कला में चला गया। तो जब पूरा मल्टीवर्स ही लो एनर्जी फील्ड में चला गया तो आप दुनिया में सब कार्य तो बदल ही जाएंगे, because energy is a capacity to do the work. तो जब चारों तरफ ही एनर्जी डिप्लीट हो गई तो उसमें कोई क्या कर लेगा।
तो यदि आपको कुछ करना है जीवन में, आपको भी सत्य की तलाश है, आप भी जीवन में कुछ करना चाहते हैं, तो अपने आत्मबल, अपनी आत्मशक्ति को पहचानें और सत्य ज्ञान को धारण करें, सत्य के साथ ही कनेक्ट करें अपने आप को, और संपूर्ण सृष्टि के परम पितामह के साथ ही जब आप अपना योग लगाएंगे, किस फॉर्म में? अपनी निराकार फॉर्म में। क्योंकि जब भी कहीं आप अपने शरीर के बान में रहते हैं तो कहीं ना कहीं उसके साथ वेट जुड़ गया और तत्व जुड़ गए, मतलब वेट जुड़ गया, भारी हो गए। लेकिन दो एनर्जी के पार्टिकल्स जब आपस में एक दूसरे के साथ मिलते हैं तभी एनर्जी एक्सचेंज होती है। तो जैसे संपूर्ण सृष्टि के पितामह, जो हमारा बेहद की कला का परम महा, मतलब बेहद के बेहद की कला का परम महाब्रह्मांड है, जो जगह है, मूल स्थान है, ग्यारह हज़ार एक पीढ़ी, वो एक पूरा संपूर्ण सृष्टि का एक पावर हाउस है। तो जब आप उसको ध्यान में ला करके, मैं ये संकल्प भी कर रही हूँ ना अभी, तो भी मेरा ध्यान वहाँ पर जा रहा है। तो जब आप इस तरह से पावर संपूर्ण सृष्टि के पिता के साथ करोगे ना, तब आपके अंदर आत्मा की शक्ति बढ़ेगी, तब आपको अपने मतलब जो कर्म आप कर रहे हो उसके अंदर आपको परिवर्तन नजर आएगा। जैसा कि अभी हमने कहा कि हर इंफॉर्मेशन हमारे आकाश, अग्नि और वायु से जल में आती है ना, इसी तरह से आपकी जो आकाश तत्व है शरीर का, वो बदलना शुरू होगा ही होगा। जब वो बदलेगा तभी बाकी आपके चार तत्व बदलेंगे। तब आपको आपके जीवन में कार्य करने की क्षमता, आपके सोचने की क्षमता, सब चीज़ें बदलती चली जाएंगी, तब आप उसका प्रैक्टिकल अनुभव कर पाओगे। तो यही मेरा एक मैसेज है कि जो हमारे चारों तरफ ये परतें चढ़ जाती हैं ना, हम असत्य की ओर ना जाएं, हम सत्य की ओर अपने मार्ग को अग्रसर करें। ये मेरा मैसेज है।
हम्म, तो काफ़ी अच्छा मैसेज आपने दिया और एक जागृति जो हर आत्मा के भीतर हम लाना चाहते हैं ज्ञान के माध्यम से, योग के माध्यम से, तो ज़रूर से आने वाले समय में ऐसी दिव्य आत्माएं हमसे जुड़ेगी, उनकी एनर्जी हमसे मिलेगी, हम सब मिलके एक संकल्प के ऊपर कार्य करेंगे, विश्व कल्याण के ऊपर हम कार्य करेंगे, तो डेफिनेटली ये हमारे सामने होगी और ये प्रैक्टिकली होता हुआ दिखेगा। तो दुनिया तो जानती है कि युग परिवर्तन होने वाला है, पर कौन करने वाला है ये कोई नहीं जानता। आ, सब जानते हैं कि कोई ना कोई तो दिव्य आत्मा है जो इस पृथ्वी के भले के लिए कार्य कर रही है, पर वो कौन कर रही है, कहाँ कर रही है, कैसे कर रही है, वो नहीं जानते। तो ऑब्वियसली ये पृथ्वी एकदम बैलेंस संभाले हुए है और अच्छे लोगों के कारण आज भी दुनिया टिकी हुई है, और अगर बुराई और बढ़ेगी तो इम्बैलेंस और बढ़ेगा, तो प्रकृति अपना बैलेंस खोती जाएगी, तो उसके परिणाम हम सब देख रहे हैं इस दुनिया में क्या हो रहा है। तो खैर ये बैलेंस जो है आ, इसी तरीके से हमें अपना माइंड में भी बैलेंस बनाए रखना है। नेगेटिविटी पॉजिटिविटी हमारे भीतर चलती रहती है, ऊपर नीचे हर एक के जीवन में कर्म बंधन आते रहते हैं, उसके कारण उसके कॉज एंड इफेक्ट बनते हैं, हम सुख और दुख अनुभव करते हैं। आ, हमारे भीतर अच्छाई बुराई सब पैदा हो रही है, पर उसको एक प्रॉपर बैलेंस के साथ अगर हम जिएंगे तो धीरे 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 हम पॉजिटिविटी की ओर जाएंगे। तो आ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और कुछ कहना चाहेंगे?
मैं एक बात और कहना चाहूँगी।
जी प्लीज़ बताइए।
देखिए क्या होता है कि कई बार हम ऐसा, जब हम अपने आप को कमज़ोर समझते हैं ना, तो हम सहारे की ओर जाते हैं।
हम्म। राइट।
और मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट, मैंने ये भी अपने जीवन काल में महसूस किया कि मुझे कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मैं किसी का सहारा लूँ, है ना, या मुझे कोई सिखाए।
हम्म। हम्म।
मुझे जहाँ जहाँ से जो जो चीज़ें मिली अच्छी लगी, एक छोटी सी कहीं से बात भी मैंने कोई पढ़ी मुझे अच्छी लगी, मैंने उसको जीवन में उतार लिया और उसको मैंने किया।
हम्म।
जब मैं भक्ति से भी जुड़ रही तो मैंने भक्ति को भी संपूर्ण मतलब समर्पण के साथ किया। जब मैं ज्ञान में भी आई तो मैंने ज्ञान को भी जितना मेरे को भगवान ने शक्ति दी मैंने उसको भी समझा और उसको अपने जीवन में उतारा। तो इसीलिए मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि कई बार आज मुझे ऐसा लगता है कि एक माइंडसेट हो गया है कि हम जब जहाँ जाते हैं या हम ज़्यादातर देखते हैं कि बहुत सारी मेजोरिटी खड़ी है, है ना, हम उसको ये मानने लगते हैं कि वो शायद सत्य होगा। ये दस लोग जा रहे हैं, बीस लोग जा रहे हैं, चालीस लोग जा रहे हैं, तो वहाँ भी सौ लोग चले जाएँ। आप ये नहीं जानते कि जहाँ जहाँ से आप जुड़ते हो ना, वो आपका एक एनर्जी पाथ बना लेता है, ठीक। वो एनर्जी पाथ आपको दिखाई तो नहीं देता, लेकिन वो कहीं ना कहीं इनविजिबली आपके अंदर कार्य करता है और आप एक पूरी की पूरी एनर्जी के साइकिल और एनर्जी की चेन से जुड़ जाते हो, ठीक है। इसलिए कहीं भी कोई परिस्थिति हो, जैसे मैं एक एग्जांपल देती हूँ, कई बार हमें लगता है कि मान लीजिए कि कोई समस्या आ गई है ना, उस समस्या में हम सोचते हैं कि हम उस जगह पे चले जाएंगे तो वहाँ पर बहुत टेक केयर होगी, कोई बहुत लोग ध्यान करने वाले होंगे, है ना।
हम्म।
यहाँ पर हमने क्या किया, हमने उस परिस्थिति में उस जगह का सहारा लेकर अपने आप को कमज़ोर कर दिया। हम क्यों मान के चल रहे हैं कि हमारे पास जो परिस्थिति है हम उसको खुद से ओवरकम नहीं कर सकते, हम, है ना, हम उस परिस्थिति को ओवरकम करने के लिए दूसरी जगह पर क्यों जा रहे हैं।
हम्म। सच बात है। हम्म।
और हमें सिर्फ उस जगह से अटैचमेंट भी शायद इसीलिए हो जाता होगा क्योंकि हमें वहाँ से कोई सपोर्ट मिलने लग जाती है, चाहे मॉरल सपोर्ट समझ लो या कोई और तरह की सपोर्ट समझ लो।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे क्या होता है, फिर हम उन्हीं के कायदे कानून और उन्हीं जगहों में बनते चले जाते हैं। आज अधिकतर मुझे ऐसा भी महसूस होता है कई बार कि हर घर परिवार के अंदर कहीं ना कहीं थोड़ी-थोड़ी अशांति है या कहीं ना कहीं तकलीफ़ें हैं, तो उसको वो जो सुख का अनुभव नहीं करता तो वो यदि स्पिरिचुअल मार्ग पर चलना चाहता है ना तो किसी को भी पकड़ लेता है और कहीं भी ज्वाइन हो जाता है।
हम्म।
उसको ऐसा नहीं करना चाहिए, है ना।
हम्म।
आप यदि, मुझे दादाजी की सबसे बढ़िया बात लगी कि आपको जो ध्यान करना है ना, वो आप घर बैठकर ध्यान करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको पता है कि आपकी संकल्प शक्ति से सृष्टि बनी है ना, तो आप बैठ करके घर में बहुत बढ़िया बढ़िया संकल्प भेजो ना दुनिया को, वो आपके पास एनर्जी के रूप में वापस आएंगे ही आएंगे। आपके अंदर ही भगवान कभी आपको वो कार्य कभी देता ही नहीं जो आप उसे संभाल नहीं सकते। तो इसलिए मतलब बहुत सोच समझ के हमें कहीं भी हम जब चूज़ करते हैं ना, हमें हमारा जो सिलेक्शन है वो बहुत ही सिलेक्टिव होना चाहिए, क्योंकि कहीं भी जाते जाते उस जगह की मतलब ये भी एक पूरे कंसेप्ट है, क्योंकि लेकिन हमें मतलब इन चीज़ों को भी बहुत गहराई से समझना चाहिए, क्योंकि आज मैं बहुत सारे कंसेप्ट्स हैं जिनको बहुत डीपली भगवान के आशीर्वाद से समझ पाई।
हम्म।
तो मुझे आज ये सच में महसूस होता है कि हमें और नेगेटिव मतलब कोई भी तरह की एनर्जी से अपने आप को जोड़ना नहीं चाहिए, है ना। आपकी अपनी खुद की आत्मा की जर्नी हो, आपके आत्मबल के ऊपर हो, आप बहुत मेहनत करो, है ना।
हम्म।
कहीं आप नहीं कर पा रहे हो, भगवान से शेयर करो। मैंने अपनी पूरी जर्नी को हर पल पे भगवान से शेयर किया। अंतर सिर्फ इतना था कि मैं ये नहीं जानती थी कि इस जन्म को कर्मयोगी जीवन कहते हैं। तो जब मैं ज्ञान सुनती थी मुझे लगता था कि दादाजी कहते कर्मयोगी जीवन, तो मैंने कहा दादाजी तो मैं बचपन से करती आती थी, तो भगवान से बातें करना कर्मयोगी जीवन ही था।
हम्म।
और आज भी मैं बहुत कर्मयोगी जीवन ही करती हूँ।
हम्म।
तो कर्मयोगी क्या, जब हर बात में आप ईश्वर को अपने साथ ले आओगे ना, आप कभी कार्य में फेल नहीं हो सकते।
हम्म।
और यदि फेल हो भी जाओ ना, तो भी आप कभी ये मत सोचना कि मतलब मुझे ये नहीं मिला। कई बार हम क्या सोचते हैं, हम एक गलती कर जाते हैं, हमें लगता है कि मान लीजिए हमने कोई कार्य शुरू करा, हमें बहुत सफलता मिलने लगी, तो हम सोचते हैं कि भगवान की बड़ी कृपा हो रही है हमारे ऊपर, है ना।
हम्म। हम्म।
हम ये सोचने लगते हैं कि बहुत बड़े आशीर्वाद हैं।
हम्म।
हमें कार्य में सफलता नहीं मिलती, हम अपोजिट सोचने लगते हैं, जबकि इसका कोई लेना देना नहीं है।
हम्म। हम्म।
भगवान हो सकता है कि मोह आपको कब खत्म होगा, जब आपको विषाद मिलेगा, है ना।
हम्म।
मोह विषाद आपके मोह को खत्म करेगा, और आपका संकल्प करने से मोह नहीं खत्म होगा।
हम्म।
वो आपको परिस्थितियां ऐसी बनेंगी कि आप उससे आपका, आपको उसका डिटैचमेंट हो जाएगा कि चलो नहीं हो रहा तो क्या होगा।
हम्म।
तो इसीलिए कभी अपने आप को कमज़ोर ना बनाएं। आपको कहीं भी जाना है आप जाएं, लेकिन अपनी बुद्धि को कभी भी ना कि अपने आप को मतलब समर्पित नहीं करना चाहिए। और हमेशा समर्पित करें भी तो सत्य की तरफ समर्पित करें, है ना। और सबसे बड़ा सत्य आज का यही है कि पावर। तो मुझे सबसे पूरा जो बहुत अच्छा लगा कि सब मतलब सब ज्ञान का मूल सार ये है कि आत्मा शरीर के अंदर आत्मा है और आत्मा की शक्ति ही उस शरीर को चलाती है। तो आत्मा की शरीर ही चलाती है उसकी शक्ति, और इस पूरे प्लेनेट को भी पूरी एनर्जी चला रही है।
हम्म।
आज ये एनर्जी डिक्लाइन हो चुकी है, इसको फिर से पावर से भरना है और ये बहुत आसानी से किया जा सकता है। सिर्फ एक जागृति की ज़रूरत है कि हाँ ऐसा हो सकता है, क्योंकि जब आप ये बिलीव बना लेंगे कि ये हो सकता है तो ये होकर ही रहेगा एक दिन।
हम्म।
यही मेरा एक मैसेज है।
तो बहुत ही अच्छा मैसेज डॉक्टर sarika जी ने हमें दिया और कई चीज़ें आज उन्होंने इस क्लास में बोली जो काफ़ी इंस्पायरिंग थी। इसके लिए आपको वीडियो दो बार तो ज़रूर से देखना पड़ेगा, क्योंकि उस लेवल को मैच करने के लिए आपको दोबारा सुनेंगे तो आप चेतना के धीरे-धीरे स्तर में ऊपर बढ़ेंगे। क्योंकि क्या होता है कि जब भी हम कोई भी वीडियो एक बार देखते हैं तो उनकी जो जिस लेवल से वो बात कर रहे हैं उस लेवल पे अगर हम पहुंच नहीं पाए तो वो बात ऊपर से निकल जाती है। तो हमें वो फ्रीक्वेंसी मैच करनी है, जैसे रेडियो का वो टावर के साथ वो नंबर मैच करते हैं, फिर वो बात हमें समझ में आने लगती है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप दोबारा से दो तीन बार ये वीडियो को देखिए, क्योंकि उनकी लेवल एकदम हाई लेवल है सोचने का, समझने का और समझाने का भी। और हम जिस लेवल पे अभी कार्य कर रहे हैं, हमारा साइंस तो बैकग्राउंड है नहीं, पर फिर भी जिन उन्होंने जो आध्यात्म और साइंस का जो कॉम्बिनेशन हमें समझाया, ये वाकई में बहुत ही गहरी बातें हैं, समझने योग्य बातें हैं, जिससे हमारी चेतना का स्तर बढ़ेगा, हमारी कॉन्शियसनेस जागृत होगी, आत्मा की जागृति होगी। तो मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूँ, दिल से धन्यवाद करता हूँ।
मैं भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ।
आपसे और भी बात करेंगे, अ, लेकिन इस चैनल पे नहीं, bapuji की मूल चैनल पे, bapujidashrathbhaipatel करके जो चैनल है उस चैनल पे, अ, sarika जी के वीडियोस भी रखे हुए हैं, करीबन 20-25 वीडियो आराम से हैं, उनका प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, आप इस चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो, अ, आप लाइव meditation करना चाहते हैं तो रात को 10 से 11 में डेली लाइव meditation कराता हूँ। उसमें param shanti motivation एंड meditation की एक चैनल है जिसमें साक्षी डेली सुबह साढ़े पाँच से साढ़े छः बजे सुबह meditation कराती है। तो आप अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारा संपर्क कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, व्हाट्सअप नंबर भी है और ईमेल आईडी भी है, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बहन जी का बहुत धन्यवाद करूँगा। बेहद की परम आशा।
बेहद की परम महाशांति। Thank you.
बेहद की param shanti सोचो, बोलो param shanti मिल जाएगी।
Join us daily for live meditation, 10 p.m. to 11 p.m.
बेहद की param shanti सोचो, बोलो परम शांति मिल जाएगी।
on YouTube Live. Subscribe now. Website www.paramshanti.org. Email us anant at paramshanti.org. Like, share, subscribe. Join today.
बेहद की param shanti.